नमस्कारम, Ayurvaidik Dhanvantari में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप सबको जानकारी दूंगा कि गर्भवती स्त्रियों को क्यों चूना खाना और चूना का पानी पीना परम आवश्यक होता है और उसके अद्भुत चार फायदे कौन से हैं। देखिए, जैसा कि हम लोग जानते हैं, गर्भवती स्त्रियों को गर्भकाल के समय में सबसे ज़्यादा जो आवश्यकता होती है वो कैल्शियम की होती है और आयरन की होती है। तो कैल्शियम की आवश्यकता इसलिए भी होती है कि जब गर्भ में बच्चे का निर्माण होता है, गर्भ का विकास चलता रहता है, तो हड्डियों के निर्माण के लिए कैल्शियम की आवश्यकता पड़ती है। इसके अलावा यदि गर्भ किसी भी कारण से कमज़ोर पड़ जाता है तो उसकी वजह से miscarriage हो सकता है, अर्थात गर्भपात भी हो सकता है। तो गर्भपात से बचने के लिए चूना का प्रयोग करना गर्भवती स्त्रियों के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके लिए एलोपैथ में कैल्शियम का टैबलेट देते हैं खाने के लिए, जो कि उनके लिए फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा करता है। कैल्शियम के टैबलेट्स खाने के बाद में जो एक प्रमुख समस्या आती है स्त्रियों में, वो होता है स्तन कैंसर का। तो उससे भी बचने के लिए इसके अलावा जो चूना का प्रयोग है, यह बहुत ही सुरक्षित प्रयोग है, यह बड़ा सुपाच्य होता है। वहीं जबकि आर्टिफिशियल कैल्शियम की जो टैबलेट्स होती हैं उनको पचाने में हमारे पेट को काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है और काफ़ी उसका ऊर्जा वेस्ट होता है। इसके अलावा जो प्रमुख दूसरा फ़ायदा है चूने के पानी का प्रयोग करने से अथवा चूना का प्रयोग करने से गर्भवती स्त्रियों का miscarriage नहीं होता है और जो गर्भवती स्त्रियों के शरीर में तमाम जो छोटे-छोटे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो भी एक्टिव हो जाते हैं, क्योंकि यह शोध में पाया गया है कि जब शरीर में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है तो उसका एक प्रमुख कारण होता है calcium ki kami, क्योंकि कैल्शियम की अनुपस्थिति में जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो काम नहीं करते हैं, अर्थात वो अपना काम नहीं कर पाते हैं, होते हुए भी उनका कोई अर्थ नहीं निकलता है। इसके अलावा बच्चों के विकास के लिए, उसके मस्तिष्क के विकास के लिए चूने का प्रयोग काफ़ी लाभदायक सिद्ध होता है। और तीसरा शोध में एक चीज़ और भी पाया गया है कि जो स्त्रियां गर्भावस्था के दौरान चूने का प्रयोग करती हैं तो उनका जो डिलीवरी होता है, जो अर्थात प्रसव होता है, वो सामान्य होता है, उनको सिजेरियन की आवश्यकता नहीं पड़ती है, अर्थात ऑपरेशन करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो ये तो जो थे ये बहुत ही सामान्य लाभ थे। इसके अलावा जब गर्भवती स्त्रियों के शरीर में calcium ki kami हो जाती है तो उससे गर्भवती स्त्रियां काफ़ी कमज़ोर हो जाती हैं, उनको भूख भी नहीं लगता है और उठने में बैठने में काफ़ी दिक्कत होती है, उनके घुटने में दर्द, कमर में दर्द होने लगता है, जिससे वे काफ़ी बेचैन रहती हैं और यदि गर्भावस्था के समय में कोई स्त्री दुखी रहती है, प्रसन्न रहती है, पीड़ा में रहती है, तो उनके जो गर्भ में बच्चा रहता है वह भी बहुत ही परेशान रहता है। अब इसके बाद में हम लोग बात करते हैं कि यदि चूना खाने से इतने ढेर सारे फ़ायदे हैं गर्भावस्था में, तो उसका एक सही तरीका क्या है, किस तरीके से प्रयोग करना चाहिए और मात्रा क्या है। गर्भवती स्त्रियों को चूना पीने के लिए जो चूना हो वह शुद्ध होना चाहिए, अथवा मार्केट से जो चूना मिल जाता है पाँच रुपये की पैकेट में, अथवा आप चूना घर पे भी शुद्ध कर सकते हैं। तो उसमें में से आपको आधा से एक गेहूं के दाने के बराबर चूना लेना है और खाना खाने के बाद में, जी हाँ, इसका प्रयोग खाना खाने के बाद में ही करना है। आधा गेहूं के दाने के बराबर से लेके एक गेहूं के दाने के बराबर पानी में घोल के पीना है, अथवा किसी जूस के साथ भी लिया जा सकता है। और यदि वह अनार का जूस हो, संतरे का जूस हो, मौसमी का जूस हो, तो बहुत ही लाभदायक होता है। इसको दाल के साथ में भी घोल के पी सकती हैं अथवा सब्जी में भी घोल के पिया जा सकता है। चूने को सबसे ज़्यादा जो ध्यान देना है, जिनके पेट में पथरी है उनको नहीं देना है। इसके अलावा चूना के प्रयोग करने से शरीर में रक्त की मात्रा भी बढ़ती है। चूने, क्योंकि चूना जो होता है वो हमारे लीवर के एक्टिव करता है और पीलिया रोग भी नहीं होने देता है। और जब लीवर एक्टिव रहता है तो पाचन क्रिया भी बहुत अच्छी रहती है, भोजन अच्छे से पचता है, भूख अच्छे से लगती है और फिर चूने के वजह से हम पीलिया रोग से भी बच जाते हैं और खून इत्यादि की भी कमी नहीं होती है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि चूने का प्रयोग करें और सिर्फ दिन में एक ही बार चूने का प्रयोग पर्याप्त होता है स्त्रियों के लिए और इसके प्रयोग से किसी भी प्रकार की हानि नहीं होता है। यह हमारे प्राचीन काल से हमारे यहाँ प्रयोग किया जा रहा है, ऋषि मुनियों ने इसके प्रयोग को बताया है। इसमें भी किसी संशय की बात नहीं है। इसको आप निसंदेह बिना किसी डॉक्टर अथवा वैद्य के सलाह से इसको प्रयोग करें। और यदि किसी प्रकार की आपको इसमें जानकारी चाहिए तो आप लोग कमेंट जरूर करें, आपके प्रश्नों का उत्तर दिया जाएगा। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए आप लोग को बहुत बहुत।